ये नवरात्र का समय है, शक्ति की उपासना का समय है, आज भारत का जो सामर्थ नए सिरसे निखर कर सामने आ रहा है, उसमें बहुत बड़ी भूमी का हमारी नारी शक्ति की है। हाल फिल हाल ऐसे कितने ही उदारान हमारे सामने आये हैं, आपने सोशल मेडिया पर एशिया की पहली महिला लोको पाइलेट सुरेखा यादव जी को जरूर देखा होगा। सुरेखा जी एक और किर्तिमान बनाते हुए बंदे भारत एक्स्प्रेस की भी पहली महिला लोको पाइलेट बन रही है। इसी मही ने प्रोडूसर गुनित मौंगा और डारेक्टर कारती की गोंजाल लुईस उनकी डॉक्यूमेंटरी एलिफंट विस्परर्स ने ओसकर जीत कर देश का नाम रोशन किया है। देश के लिए एक और उपलब्दी भाबा अटोमिक रिस्टर सेंटर की साइंटिस्ट बेहन जोतिरमई महंती जी ने भी हसिल की है। जोतिरमई जी को केमिस्ट्री और केमिकल एंजिनिर्ग की फिल्ड में आई यू पी एसी का विशेस अवर्ड मिला है। इस वर्ष की शुरुवात में ही भारत की अंडर 19 महिला क्रिकेट टीम ने T20 वर्ल कप जीतकर नया इतिहास रचा। अगर आप राजनिती की और देखेंगे। तो एक नई शुरुवात नागालेंड में हुई है। नागालेंड में 75 वर्षों में पहली बार दो महिला विधायक जीतकर विधानसभा पहुंची है। इन में से एक को नागालेंड सरकार में मंत्री भी बनाया गया। यानि राज्य के लोगों को पहली बार एक महिला मंत्री भी मिली है। झाल झाल